आज मैं शेयर करने वाली हूँ आपके साथ भटूरे की रेसिपी और ये भटूरे बहुत ही अच्छे बने हैं और इस लॉकडाउन में अगर आपका मन है chole bhature खाने का तो आप इस रेसिपी से बना के खा सकते हैं और ये बहुत ही अच्छे बने हैं, आप देख सकते हैं। तो अगर आपके भटूरे फूले फूले नहीं बनते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है और इसमें मैं आपको वो सही तरीका बताऊंगी जिससे कि आपके भटूरे एकदम मार्केट जैसे बनेंगे। आप देख सकते हैं मेरा भटूरा कितना क्रिस्पी
बना है। तो अगर आप भी इस टिप्स और ट्रिक्स के साथ अगर बनाएंगे तो आपके भटूरे भी ऐसे ही अच्छे फुले फुले क्रिस्पी बनेंगे। और फ्रेंड्स, छोले की रेसिपी मैं नेक्स्ट वीडियो में दूंगी क्योंकि वीडियो लंबा हो जाता है तो पूरा लोग देख नहीं पाते हैं, सम, सही से समझ नहीं पाते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में तो चलिए मैं बताती हूँ कैसे बनाया मैंने ये भटूरे।
Hi friends, welcome back to my channel Pushpalata kitchen. Pushpalata kitchen को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर दबा दीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और वीडियो के नीचे जो लाइक का बटन होता है उसको बिल्कुल दबाया करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो यहाँ पे मैंने 400 ग्राम मैदा लिया है, उसमें मैंने वन फोर्थ सूजी लिया है और ये मैंने वन बाउल कर्ड लिया है और वो वन फोर्थ मैंने यहाँ पे सोडा लिया है, जो खाने वाला सोडा होता है, बेकिंग पाउडर नहीं। तो इन चीज़ों का मैं यूज करूँगी और थोड़ा मैं लूँगी इसमें रिफाइंड ऑयल। तो इस चलिए हम डो बना लेते हैं इसका। सबसे पहले जो सूजी लिया है उसको हम मिक्स करेंगे इसके अंदर। तो यहाँ पे मैंने सूजी डाल दिया है, इसको अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी। सूजी डालने से क्या होता है कि हमारा जो भटूरे हैं वो बहुत क्रिस्पी बनते हैं और जो हम रिफाइंड डालते हैं और थोड़ा मोयन करते हैं उससे भी हमारे भटूरे बहुत क्रिस्पी बनते हैं। और बेकिंग, ये मैंने लिया है सोडा, बेकिंग सोडा नहीं है, ये सोडा है, खाने वाला सोडा जिसको बोलते हैं हम। तो इसको हम अच्छे से मिला लेंगे और थोड़ा साल्ट भी इसके अंदर हम मिलाएंगे। तो इस तरह से अब मिलाने के बाद इसमें हमने डाला है जो हमने कर्ड लिया है वो थोड़ा-थोड़ा करके हम मिलाएंगे और इसको हम कर्ड से ही डो रेडी करेंगे और थोड़ा हम पानी का यूज़ करेंगे, पूरा नहीं, थोड़ा। तो ये आप देख सकते हैं मैं इसके अंदर हैंड्स की हेल्प से अच्छे से मिक्स करूँगी मैं, और क्योंकि हैंड से करेंगे तो अच्छे से होगा। तो इसको हमने ऐसे करके मिक्स कर लिया है। अब हम इसको डो रेडी कर लेंगे इसका। तो आप देख सकते हैं इस तरह से हमने इसका डो रेडी कर लिया है। बहुत अधिक हमको इसको मसलना नहीं है, बस इसको इस तरह से करके रख देना है। और ये देख सकते हैं डो कैसा है। और ऊपर से हम थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल लगा देंगे और ताकि हमारा जो डो है वो हार्ड नहीं हो, ऊपर से कभी-कभी पपड़ी सी हो जाती है। तो अब हम इसको अच्छे से कवर करके दो से तीन घंटे के लिए रख देंगे। तो उससे क्या होता है कि फर्मेट हो जाता है, खमीर हो जाता है हमारे हमारे डो में। तो फिर वो हमारे भटूरे बहुत अच्छे बनते हैं। आप देख सकते हैं आ, हमने हार्ड लगाया था, थोड़ा सॉफ्ट हो गया है और तो इससे क्या होता है कि हमारे भटूरे बहुत अच्छे बनते हैं। आप देख सकते हैं।
तो मैं आपको बना के दिखाती हूँ। तो यहाँ पे हमने ले लिया है और चकला उसके ऊपर रख के आप कैसे भी प्लेटफॉर्म कैसे भी आप कर सकते हैं, छोटे बड़े जैसा भी आप बनाना चाहे बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कितना ईजिली मैं इसको बना पा रही हूँ। और क्योंकि कभी-कभी कैसा होता है बनाते हैं तो बहुत अधिक खिंचता है वो, बेलने में भी प्रॉब्लम होती है। तो आप देख सकते हैं ये जो हमने इसके अंदर सूजी डाला है और इसके अंदर मोयन डाला है उसकी वजह से ये हमारे भटूरे इस तरह से एकदम ईजिली आराम से बन जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने इसको डाल दिया कढ़ाई में और फिर मैंने इसको पलट दिया है। एक साइड से हो गया है, हमारे भटूरे सिक गया है और आप देख सकते हैं कितना क्रिस्पी बना है और कितना अच्छे से सिक गया है ये। इसी तरह से मैं दूसरा भी आपको दिखाती हूँ। तो ये मैंने दूसरा भी डाल दिया है और इसको भी मैंने अच्छे से सेक लिया है। और हमें लो टू मीडियम पे सेकना है, बहुत तेज़ आंच पे नहीं करना है। और अच्छे से धीमी आंच पे जितना सेकेंगे उतना क्रिस्पी बनेगा। तो मेरे भटूरे रेडी हो गए हैं। तो ये यहाँ पे मैंने सर्व कर लिया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे भटूरे, मैंने chole bhature और पुलाव बनाया था, जीरा राइस। तो मैं छोले की रेसिपी नेक्स्ट वीडियो में दूंगी। तो आप बनाइए, खाइए और बताइए आपके भटूरे कैसे बने कमेंट बॉक्स में। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई न्यू रेसिपी डालूँ तो आपके पास उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँचे। तो ऐसी अच्छी अच्छी और new new recipe, innovative recipe देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो यहाँ पे मैं बहुत टेस्टी बने हैं, तो मैं यहाँ पे इस आपको खा के भी दिखाती हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने तोड़ लिया है और आप देख सकते हैं इसके अंदर कितना अच्छा जाली आया है और बिल्कुल है ना मार्केट जैसा। तो चलिए मिलती हूँ फिर एक नेक्स्ट रेसिपी में, नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye, good day, stay home, stay safe, bye bye.